Hello guys, hi, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप ICICI Bank के mine saving account में अपना यूपीआई कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो देखो, यहाँ पे आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है, वैसे फिजिकल डेबिट कार्ड भी मिलता है जो कि आपके पते पर सात से पंद्रह दिन के अंदर में आता है। तो यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड से आप अपने यूपीआई को एक्टिवेट कर सकते हो। तो वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको देखने के लिए यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड सेक्शन में आपको जाना होता है। डेबिट कार्ड में जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको आपका डेबिट कार्ड यहाँ पे शो होने लगेगा। तो यहाँ से आप अपने लास्ट का छः डिजिट एंड एक्सपायरी डेट यहाँ से आप नोट कर लेना। तो डेबिट कार्ड नंबर और एक्सपायरी डेट नोट करने के बाद में अब हम लोग यूपीआई पिन यहाँ पे जनरेट करते हैं। तो यूपीआई पिन जनरेट करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ता है, ऊपर में आपको क्लिक करना पड़ता है। तो मैं अभी भीम ऐप से रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ, आपको इस अभी ऐप से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे आप paytm से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, Google pay से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और भी तमाम सारे जितने भी यूपीआई इनेबल ऐप हैं वहाँ से भी आप पिन जनरेट कर सकते हैं, मतलब यूपीआई रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अभी प्लस आइकन पे क्लिक करके ICICI Bank का अकाउंट ऐड कर लेता हूँ। तो ये हमने अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लिया ICICI Bank का। अब यहाँ पे अपना हम पिन जनरेट करेंगे। तो पिन जनरेट करने के लिए यहाँ पे मैंने ICICI Bank के ऊपर में क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे सेट यूपीआई पिन पे क्लिक करके यहाँ से अपना पिन यहाँ पे जनरेट करेंगे। तो आप, आपको यहाँ पे आपके डेबिट कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट पूछा जाएगा, तो आपको यहाँ पे अपना सिक्स डिजिट डाल देना है। आप अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड का भी डाल सकते हैं या फिर आपके पास में फिजिकल डेबिट कार्ड आया होगा तो वो भी डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड अपना नोट किया था, तो यहाँ पे हम अपना वर्चुअल डेबिट कार्ड यहाँ पे डाल देते हैं। Debit card number and expiry date डालने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद में आपको यहाँ पे अपना यूपीआई पिन जनरेट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे अपना यूपीआई पिन जनरेट कर देता हूँ। तो ये यहाँ पे हमारा यूपीआई पिन जनरेट हो गया है। इसके अलावा आप चाहें तो paytm में भी लिंक कर सकते हैं, Google pay में भी लिंक कर सकते हैं, phonepe वगैरह में भी लिंक कर सकते हैं। तो मैं अभी paytm में लिंक करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये हम paytm के यूपीआई सेक्शन में चले जाएंगे और यहाँ से हम अपना ICICI Bank account add कर लेंगे। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा ICICI Bank account add हो चुका है। आपको तो पता ही है, पिन आपको एक बार जनरेट करना पड़ता है, आप कोई भी यूपीआई इनेबल ऐप से जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने भीम ऐप से जनरेट किया था। इसके अलावा आप अपने बैंक अकाउंट को Google pay में भी लिंक कर सकते हैं, तो मैं आपको Google pay में भी लिंक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ से हम ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से हम ICICI Bank को सिलेक्ट कर लेंगे।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Google pay में हमारा ICICI Bank का अकाउंट फैच हो चुका है। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। सो गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो को चाहे तो आप शेयर भी कर सकते हैं। और यदि आप इसी तरीके के और अधिक वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी दबा सकते हैं।